Hello sun moon and rising Sagittarius, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की currentfeelings के हवाले से टाइमलेस कलेक्टिव मैसेज है। टाइमलेस मीन्स कि जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे आपसे रेजोनेट कर सकता है और जितना आपसे रेजोनेट करे उतना लें। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल reading चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स सी कि क्या मैसेजेस आते हैं आपके लिए आपके पार्टनर की currentfeelings के हवाले से। What are uh, Sagittarius person's current feelings for Sagittarius? Okay, मेरे HEAVEN'S DREAM Tarot channel को भी फॉलो करें फॉर लाइव सेशंस एंड फेसबुक को भी। Okay, so let's start. Uh, Sagittarius person's current feelings for Sagittarius. Sagittarius partner current feelings for Sagittarius. Sagittarius person's current feelings for Sagittarius. Okay, so underneath आपके पास है uh, Knight of Wands, Four of Cups. Your partner is showing some, uh, some indecision. There is some kind of indecision. कोई, uh, कोई डिसीजन वो नहीं बना पा रहे हैं और हो सकता है कि वो आपको uh, एटीट्यूड शो कर रहे हों और एंगर और ईगोइस्टिक है आपके पार्टनर और सिर्फ आप मतलब वेटिंग पर हैं कि चीज़ें खुद ब खुद बेहतर हों और अपनी तरफ से नो इंटरेस्ट शो कर रहे हैं और उनकी तरफ से non serious attitude towards you, like आपकी तरफ एक नॉन सीरियस एटीट्यूड मींस के एक बच्चे का आना सा एटीट्यूड उनका है आपकी तरफ। um, यस, यहाँ पे हो सकता है डेफिनेटली थर्ड पार्टी सिचुएशन है या अनहेल्दी सिचुएशन है आप दोनों के दरमियान, नो कांटेक्ट या अगर आप लोग कांटेक्ट में हैं भी तो फाइटिंग्स या इस तरह की नो कांटेक्ट सिचुएशन, लाइक इस तरह की सिचुएशन जो कि अनहेल्दी होती है एक रिलेशनशिप के लिए। और रिस्ट्रिक्शंस भी मुझे नज़र आ रही हो सकता है उनकी फैमिली की तरफ से हों या फिर, अम, या फिर ये उन, वो किसी थर्ड पार्टी में है जिस वजह से वो इतना रिस्ट्रिक्टेड या अनहेल्दी फील करते हैं। यस, um, थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकता है, हो सकता है वो ऑलरेडी मैरिड हैं जो कि उनके लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन है। इसके अलावा या फिर आपके साथ कमिटमेंट करना उनके लिए चैलेंज हो रहा है, एक हैप्पी, स्टेबल मैरिड लाइफ ले, अ, हासिल करना उनके लिए थोड़ा सा अनस्टेबल, अ, मुश्किल हो रहा है, चैलेंजिंग हो रहा है आपके साथ। या फिर, अ, जिस मैरिज, अ, मैरिज में वो हैं, अगर वो मैरिड हैं तो वो एक टॉक्सिक और अनहेल्दी है, उसमें, अ, वो एक स्टेबिलिटी नहीं हासिल कर पा रहे।
और अगर आपके साथ वो मैरिड हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस उनकी फैमिली की तरफ से हो सकता है, जिसकी वजह से वो आपके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे वो स्टेबिलिटी चाहते हैं। यस, हो सकता है वो, अम, आपके साथ होम एंड फैमिली बनाना चाहते हैं अगर आप लोग रिलेशनशिप में हैं, मैरिड नहीं हैं तो। अगर वो मैरिड है तो आपके साथ वो एक, अ, हैप्पी होम या फिर घर बनाना चाहते हैं वो आपके साथ, इस तरह की उनकी सिचुएशन है। और इसके अलावा वो आपके साथ एक सोल बॉन्ड भी महसूस करते हैं। उनको लगता है कि आपके साथ उनका जो कनेक्शन है वो किसी के साथ नहीं बन सकता और ये एक, अम, डिवाइनली प्रोटेक्टेड रिलेशनशिप है या डिवाइन की तरफ से है, डेस्टाइंड रिलेशनशिप है, उनको ऐसा लगता है आपके साथ। और यस, वो आपके पास आना चाहते हैं with cup of love, but और बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करें, ऑब्सेशन फील करें, वो आपकी तरफ पैशनेट फील करें, बट यहाँ पे कोई कुछ अनहेल्दी है, या तो नो कॉन्टैक्ट है या वो कोई एक्शन लेना नहीं चाहते और ये नो कॉन्टैक्ट बहुत लंबा होता जा रहा है, जिसकी वजह से ये अनहेल्दी सिचुएशन बनती जा रही है और आपकी तरफ ऑब्सेस्ड हो रहे हैं और आपको चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ में वापस आएँ। स्टिल वो आपका वेट कर रहे हैं, लेकिन अपनी तरफ से कोई एक्शन वो लेना नहीं चाहते, अपनी तरफ से नॉन सीरियस एटीट्यूड वो शो कर रहे हैं। सो लेट्स सी कि यहाँ पर उनके heart, sorry not heart messages, first I have to take two intentions कि आपके पार्टनर की टू इंटेंशंस क्या हैं। Sagittarius, Sagittarius के पार्टनर की टू इंटेंशंस क्या हैं टुवर्ड्स Sagittarius. Sagittarius के पर्सन्स की ट्रू इंटेंशंस क्या हैं for Sagittarius. Sagittarius persons true intentions for Sagittarius. So maybe वो ग्रीफ में हो सकते हैं आपके साथ, आपके बगैर, आपके लिए इनसिक्योर हो सकते हैं, मींस कि कहीं आप किसी और के साथ ना चले जाएं या थर्ड पार्टी की वजह से इनसिक्योर हो सकते हैं, या आप लाइक उनको लगता है ये रिलेशनशिप, अम, उनको अपन, वो ना अपने आप ना हार्ट चक्रा नहीं ओपन कर रहे, उनको अपना हार्ट चक्रा ओपन करने की ज़रूरत है, या उनको इनसिक्योरिटी है कि कुछ लोग इस रिलेशनशिप को टॉक्सिक कर रहे हैं और इस रिलेशनशिप को अफेक्ट कर रहे हैं और वो उसको उन से, उन लोगों से इस रिलेशनशिप को बताना, बचाना चाहते हैं। उनको उन लोगों से इनसिक्योरिटी हो रही है कि वो उनके दिल में जो फीलिंग्स आपके लिए हैं उनको अटैक करते हैं या उन, उन उसको, अ, अ, उसको अफेक्ट करने की कोशिश करते हैं। उन, हो सकता है गॉसिपिंग करके और आपके ख़िलाफ़ बातें करके कर सकते हैं।
इसलिए वो उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, वो इनसिक्योर हो रहे हैं। ये थर्ड पार्टी इंटरफेयर इंटरफेरेंस से बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो रहे हैं, आपके लिए पैशन फील कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा ग्रीफ में है कि इस ये रिलेशनशिप ग्रोथ में क्यों नहीं जा रहा, लेकिन वो अपनी तरफ से कोई स्टिल लेना नहीं चाहते, um, कोई स्टेप लेना नहीं चाहते अपनी तरफ से। One more message for Sagittarius person's true intention. Sagittarius के पार्टनर की ट्रू इंटेंशंस क्या है फॉर Sagittarius? वो आपको सोलमेट समझते हैं अपना, और इम्पास मीन्स के उनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा। जैसे मैंने आपको बताया था कि वो कोई, वो अपनी तरफ से कोई एक्शन नहीं ले रहे क्योंकि उन्हें कोई रास्ता नहीं मिल रहा। वो इस, हो सकता है पास में उन्होंने बहुत ईगो दिखाया था आपको, लेकिन अब वो जो है थर्ड पार्टी में गए थे पार्ट पास में ख़ुद से, या थर्ड पार्टी की इंटरफेरेंस की वजह से उन्होंने इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट की। बट अब वो जो है बहुत ज़्यादा ग्रीफ में आ रहे हैं, आपके लिए पैशन फील कर रहे हैं, लेकिन अपनी तरफ से कोई स्टेप लेना नहीं चाहते। I left you before you could leave me, तो ये उनका मैसेज है कि उनको लगता है कि शायद आपने किसी और की वजह से उनको छोड़ा है, इसलिए उन्होंने आपको पहले ही छोड़ दिया है। जैसे यहाँ पे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस आपकी तरफ से भी हो सकता है, तो इसीलिए वो आपकी तरफ कोई स्टेप लेना नहीं चाहते जब तक वो इनको ये क्लैरिटी ना मिले कि आप उनकी तरफ आएंगे। Finding out the truth crush me, तो उनको लगा कि शायद आप किसी और के साथ हैं, ये जो ट्रुथ है वो हार्ड बर्दाश्त नहीं हुआ उनसे। You don't know how hard it was let you go. So बहुत मुश्किल से उन्होंने आपकी आपसे स्टेप बैक लिया था, बहुत मुश्किल हुई उन्होंने उनको आपसे दूर जाने में, बट उन्होंने ये किया, बहुत हार्ड था उनके लिए। You speak to me through music, तो ये थर्ड पार्टी आपकी तरफ से हो सकती है जिस वजह से वो आपको कोल्ड एटीट्यूड शो कर रहे हैं और उनको लगता है कि आप ऑलरेडी, आपकी मैरिज या फिर उनकी मैरिज, आप दोनों में से कोई एक तो मैरिड है जिसकी वजह से ये सिचुएशन बनी है, लेकिन वो स्टिल आप आपके लिए फील करते हैं, आपके लिए पैशनेट हैं। I am afraid to contact you, वो आपसे कांटेक्ट कर नहीं पाएंगे क्योंकि वो डरते हैं रिजेक्शन से। I am I remember every detail of the day, तो कोई भी कोई ख़ास दिन है जिसकी डिटेल उनको बहुत अच्छी तरीके से पता है। सो लेट्स सी कि उनके next action क्या हो सकता है Sagittarius के पार्टनर का next action towards Sagittarius, Sagittarius person's next action towards Sagittarius क्या हो सकता है? Please universe guide me.
आपके पार्टनर आपके पास आना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं और बट वो स्लो प्रोसेस से आपके पास आ रहे हैं क्योंकि वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उनको आपके पास आना चाहिए या नहीं। लेकिन वो पूरा रखते हैं कि वो आपके पास आएँ, एक आपको स्टेबिलिटी दें और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट भी हो सकते हैं। इन फ्यूचर में आपके साथ एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन उनको फ़ील हो सकती है, पैशनेट बहुत ज़्यादा आपके लिए हो रहे हैं। और हो सकता है वो सब्र रखें, क्योंकि सब्र ही रखेंगे कि वो आपके तरफ आएँ, एक सब्र से वो आपको आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली वो आप तक पहुँचेंगे ताकि चीज़ें स्मूथली आगे बढ़ सकें, क्योंकि उनको पता है कि ये एकदम से ये चीज़ें नहीं होंगी, आहिस्ता आहिस्ता ही होंगी। तो जो भी प्रोसेस वो कर रहे हैं, जो भी वो आपकी तरफ ले आने के लिए जो स्टेप ले रहे हैं वो स्लो है, तभी आपको ऐसा लगता है वो नॉन सीरियस एटीट्यूड दिखा रहे हैं। अदरवाइज़ वो आपके आपके साथ एक बैलेंस चाहते हैं, आपके साथ इनिशिएट लेना चाहते हैं, आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं और आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं। So that was your reading. If it's resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.